हल्दी के दरों में वृद्धि करने की मांग को लेकर वाशिम के किसान अब आक्रामक भूमिका अपना चुके हैं। किसानों ने बाजार समिति के सामने रास्ता रोको आंदोलन शुरू कर दिया है और मांग पूरी न होने तक डटे रहने की बात भी कही है।
वाशिम कृषि उपज मंडी समिति में बिक्री के लिए हल्दी लेकर आए किसानों ने हल्दी का उचित दाम नहीं मिलने पर वाशिम मंडी समिति के सामने रास्ता रोको आंदोलन करते हुए रोड जाम कर दिया है, जिससे वाहनों की लंबी कतारें लग गई है। वाशिम कृषि उपज मंडी समिति के व्यापारी यह हल्दी को उचित दर नहीं दे रहे हैं। इसके विपरीत रिसोड हिंगोली में हल्दी को सात हजार रूपए से अधिक दर मिल रहा है, जबकि वाशिम में सिर्फ छह हजार रूपए में ही खरीदी की जा रही है। इससे किसानों को भारी नुकसान हो रहा है और इसके खिलाफ किसान वाशिम हिंगोली हाईवे पर सड़क जाम कर बैठे हैं। किसानों ने आक्रामक रुख अख्तियार कर लिया है कि जब तक हल्दी को वाजिब दाम नहीं मिलेगा तब तक वो सड़क से नहीं हटेंगे। इसके अलावा किसानों की मांग है कि व्यापारियों का माल नीचे उतारा जाए और किसानों का माल ऊपर रखा जाए। पुलिस प्रशासन किसानों को समझाने का प्रयास कर रहा है, लेकिन किसान अपनी भूमिका पर अडिग है और उनका कहना है कि वो कुछ भी कर लेंगे लेकिन रुकेंगे नहीं।
अहो, आज अठ्याहत्तर रुपयापर्यंत हिंगोलीला हराशी चालू आहे. हिंगोली मार्केट अठ्याहत्तर रुपयापर्यंत गेलं, सात हजार आठशे रुपयापर्यंत. येतं एकसष्ट बासष्ट, एकसष्ट बासष्टच्या वर एक आकडा देईनच. दोन दोन हजाराच्या फरकानं जर हळद विकायचं काम पडलं तर जायचं कुठं? येथं चार दिवस काटा होईना म्हणून शेतकऱ्याचा ओढ इकडं लागला आणि येथं ओढ आल्यावर या मार्केटच्या माणसाने, या खरीददारानं अशी जर केलं तर शेतकऱ्याचं अतोनात नुकसान आहे.
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।